अगर आप मेहनत करना नहीं चाहते तो कोई भी आपको सफल नहीं बना सकता, और अगर आप मेहनत करना चाहते हैं तो आपको सफल होने से कोई भी रोक नहीं सकता। इसलिए आज से और अभी से मेहनत करना शुरू कर दो अगर आपको सफलता चाहिए तो। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो से करेंगे हम 6 जनवरी के करंट अफेयर पे। और देखिए आज के वीडियो में टोटल हम 11 मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट हैं उन पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पाँच क्वेश्चन अपडेट पूछेंगे और कल के जो पांच क्वेश्चन अपडेट थे कल के वीडियो के लास्ट में पूछे गए थे उनके सभी आंसर भी बताए जाएंगे। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे टेलीग्राम चैनल पे दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF लिंक मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस के ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बनाए गए हैं? तो देखिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बनाए गए हैं पंकज मिथल। देखिए पंकज मिथल जो है इन्होंने इस पद पर गीता मित्तल का स्थान लिया है। देखिए यहाँ पे एक कोड वर्ड याद रखना है। देखिए जो नए वाले चीफ जस्टिस हैं इनके नाम के आगे मिथल लिखा हुआ है और पुराने के आगे मित्तल। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं तो इनका नाम क्या है? पंकज मिथल। और इन्होंने इस पद पर जो है गीता मित्तल का स्थान लिया है। देखिए जो आपके मुख्य न्यायाधीश पंकज मिथल हैं, अभी हाल ही में इनको जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जिनका नाम मनोज सिन्हा है, इन्होंने इनको इनके पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। और दूसरा प्रश्न है कि दुनिया की most valuable two wheeler company कौन बन गई है? तो देखिए दुनिया की जो सबसे most valuable two wheeler company बन गई है इसका नाम है बजाज ऑटो। देखिए बजाज की बाइक्स आप लोग चलाते होंगे, पल्सर वगैरह, ठीक है, तो उसी कंपनी की हम बात कर रहे हैं। देखिए बजाज ऑटो जो है ये एक जनवरी 2021 को बाजार पूंजीकरण एक लाख करोड़ रुपए क्रॉस करने के बाद जो है ये दुनिया की most valuable two wheeler company बन गई। देखिए जो आपका नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जिसको शॉर्ट में हम एनएसई कहते हैं, इस पर बजाज का 2021 के पहले दिन यानी कि एक, एक जनवरी को जो है शेयर मूल्य था आपका तीन हज़ार चार सौ उनहत्तर रुपये प्रति शेयर, जिसके कारण इसका बाजार पूंजीकरण कुल जो है आपका एक लाख छः सौ सत्तर दशमलव सात छः करोड़ रुपये से अधिक हो गया। और इसी प्रकार जो आपका बजाज ऑटो है ये न केवल टू व्हीलर सेगमेंट की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है, बल्कि ये दुनिया की पहली ऐसी टू व्हीलर कंपनी बन गई है जो इस मार्केट कैप के मामले में इस मुकाम को हासिल करने का करने में जो है कामयाब रही है। तो याद रखिएगा कि बजाज ऑटो जो है ये आपकी दुनिया की सबसे most valuable two wheeler company बन गई है और इसका बाजार पूंजीकरण कितना हो गया वर्तमान में, ये आपका जो है एक लाख करोड़ रुपए से अधिक हो गया है। तो इसको याद रखिएगा।
और देखिए एक इन्फॉर्मेशन आपको दे दूँ, देखिए जो आपका वार्षिकांक 2020-21 का PDF है ये काफ़ी कारगर साबित हो रहा है। बहुत सारे एग्जाम्स में बच्चों के कमेंट आ रहे हैं कि सर पूरे के पूरे प्रश्न मुझे मिल जा रहे हैं। और जैसे अभी हाल ही में एनटीपीसी का एग्जाम चला है, इसमें तो 100% बच्चे स्कोर करके आ रहे हैं करंट अफेयर में। तो आप भी इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ पे तुरंत क्लिक कीजिए और इसको पढ़ लीजिए, क्योंकि देखिए समय एक बार अगर चला गया तो दोबारा लौट कर नहीं आएगा। और एनटीपीसी जो है ये ऐसा एग्जाम है जिसका आप बेसब्री से आप इंतजार कर रहे थे 2019 से ही, तो 20 तो आप तब आपका पूरा लॉकडाउन में निकल गया, और 2021 में अगर चांस मिला है तो उसको बाजी मार डालिए, ठीक है। तो तुरंत डाउनलोड कीजिए और पूरा एकदम घोल के पी जाइए इस PDF को। तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस देश की संसद ने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट पारित किया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो अमेरिका की संसद है इसने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट को पारित किया है। देखिए अमेरिकी कांग्रेस ने भी हाल ही में, देखिए अमेरिका की जो संसद है इसको हम कांग्रेस कहते हैं, ठीक है, ये किसी पार्टी का नाम नहीं है। अमेरिका की संसद को हम क्या कहते हैं? कांग्रेस। तो अमेरिकी कांग्रेस ने अभी हाल ही में योग्यता और ज़रूरतों पर आधारित कार्यक्रम के तहत उच्च शिक्षा में पाकिस्तानी महिलाओं के लिए छात्रवृत्ति की संख्या बढ़ाने के लिए इस मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट को पारित किया है। देखिए मलाला यूसुफजई जो है इन पर 2010 में एक हमला हुआ था तालिबानी आतंकियों के द्वारा, क्योंकि ये 2008 से ही जो है वहाँ पे महिलाओं की शिक्षा को लेकर आवाज़ उठा रही थी और उसके बाद ये काफ़ी हाईलाइटेड हुई 2010 में। आगे चलकर जो इन्होंने कई सारे सामाजिक कार्य किए और फिर उसके बाद इनको जो है 2014 में इनको जो है भारत के जो कैलाश सत्यार्थी हैं, जो कि बचपन बचाओ आंदोलन नाम का एक जो है एनजीओ चलाते हैं, तो कैलाश सत्यार्थी के साथ 2014 में मलाला यूसुफजई को जो है शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। एग्जाम में ये प्रश्न पूछा भी जा चुका है बहुत बार कि जो आपके कैलाश सत्यार्थी हैं इनको नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? 2014 में ये दिया गया था। और किसके साथ ये जो है इनको नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था, जो पाकिस्तानी सामाजिक कार्यकर्ता हैं मलाला यूसुफजई, इनके साथ में। तो इन दोनों ने जो है इस पुरस्कार को एक साथ शेयर किया था। याद रखिएगा अभी हाल ही में अमेरिका की संसद ने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट को जो है पारित किया है। और चौथा प्रश्न है कि ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष कौन बने? तो देखिए ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष बने हैं संजय कपूर जी। और देखिए जो आपका ऑल इंडिया चेस फेडरेशन यानी कि अखिल भारतीय शतरंज संघ है, इसका मुख्यालय आपका है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम चेन्नई में, और इसकी स्थापना 1951 में हुई थी। देखिए स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितने भी प्रश्न मैं आपको देता हूँ वो सभी इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम के लिए, और इसको आप एक अलग पेज पे नोट किया कीजिए। खेल में जो है कम कब कहाँ कौन सी घटना हो रही है, किसको कहाँ पे किस पद पर अपॉइंट किया जा रहा है। तो ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के अध्यक्ष कौन बने? संजय कपूर। पांचवा प्रश्न है कि किस देश के फिल्म निर्माता पाब्लो सेसर को भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी कि international film festival of India के इक्यावनवें संस्करण के लिए इंटरनेशनल जूरी का चेयरमैन बनाया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपके अर्जेंटीना के फिल्म निर्माता हैं जिनका नाम है पाब्लो सेसर, इनको भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के इक्यावनवें संस्करण के लिए इंटरनेशनल जूरी का चेयरमैन बनाया गया है। और इनको चेयरमैन किसने बनाया? सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने। देखिए अभी हाल ही में सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया और इसमें इसने बताया कि जो आपके पाब्लो सेसर हैं जो कि अर्जेंटीना के एक फिल्म निर्माता हैं, इनको चेयरमैन बनाया गया है। किसका? भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के इक्यावनवें संस्करण का। और साथ ही में श्रीलंका के प्रसन्ना विथानेज और श्रीलंका के अबू आशिया बकर शाकी और भारत के प्रियदर्शन और बांग्लादेश के रुबायत हुसैन जो है ये इस जूरी में शामिल होंगे। तो अध्यक्ष रहेंगे पाब्लो सेसर, बाकी सब अध्यक्ष मतलब इस जूरी के सदस्य के रूप में इसमें शामिल होंगे। छठवां प्रश्न कि हाल ही में किस राज्य के पूर्व कैबिनेट मंत्री और सात बार कांग्रेस से विधायक रहे विलास पाटिल अंदलकर का निधन हो गया? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपके महाराष्ट्र के जो है पूर्व कैबिनेट मंत्री थे और सात बार कांग्रेस से विधायक रहे विलास पाटिल अंदलकर, इनका निधन हो गया है। देखिए इनके नाम से दो चीज़ें फेमस है। पहला ये ये काका के नाम से मशहूर थे। दूसरा ये जो है महाराष्ट्र के कराड़ दक्षिण विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से जो है रिकॉर्ड सात बार लगातार यानी कि लगभग पैंतीस बार जो है आपके 1980 से 2014 के दौरान विधायक रहे। देखिए एक विधायक का कार्यकाल पाँच सालों का होता है, अगर ये सात बार विधायक चुना जाएगा तो फाइव इंटू सेवन हो गया आपका, यानी कि पैंतीस साल जो है हो गया टोटल। तो पैंतीस साल तक लगातार विधायक रहना, वो भी सात बार एक ही सीट पे जीतना, बहुत बड़ी प्रतिष्ठा की बात होती है। तो काफ़ी प्रतिष्ठित व्यक्ति रहे होंगे तभी ये जो है इतने लंबे समय तक टिक पाएँ। सातवां प्रश्न है कि All India Gem and Jewellery Domestic Council का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो देखिए All India Gem and Jewellery Domestic Council का नया अध्यक्ष बनाया गया है आशीष पेठे को। नाम कितना जबरदस्त है, आशीष पेठे। आगरा का पेठा बहुत फेमस है और मुझे खाने का सौभाग्य भी मिला, मैं आगरा गया था। तो देखिए जो आपका जेम एंड ज्वेलरी उद्योग है, ठीक है, इसकी जो राष्ट्रीय शीर्ष संस्था है जिसका नाम क्या है, All India Gem and Jewellery Domestic Council, इसने अभी हाल ही में आशीष पेठे को दो साल की अवधि के लिए इस पद पर यानी कि All India Gem and Jewellery Domestic Council के अध्यक्ष पद पर अपॉइंट किया है। और साथ ही दो साल की अवधि के लिए ही सई मेहरा को उपाध्यक्ष बनाया गया है इस जी जे सी यानी कि All India Gem and Jewellery Domestic Council का। और आठवां प्रश्न कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को तीन करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? तो देखिए अभी हाल ही में राजस्थान की जो सरकार है, देखिए राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं और राजस्थान की जो सरकार है इसने अभी हाल ही में एक नया स्टेटमेंट जारी किया है और ये आपके अगर आप राजस्थान से तो खास तौर से इस पर ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में आपके पूछा जाएगा।
देखिए राजस्थान की जो सरकार है इसने ओलंपिक, एशियाई और राष्ट्रमंडल जैसे अंतर्राष्ट्रीय खेल में पदक जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं उनको राजस्थान की सरकार से दी जाने वाली इनाम राशि को जो है तीन से चार गुना बढ़ा दिया है। और देखिए इस निर्णय के तहत अब जो है राजस्थान में ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने पर जो खिलाड़ी होगा उसको पचहत्तर लाख की बजाय तीन करोड़ रुपए की तीन करोड़ रुपए, और अगर कोई खिलाड़ी राजस्थान का है और वो रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीतता है तो उसको पचास लाख की बजाय जो है अब दो करोड़ रुपए और कांस्य पदक जीतने वाले को तीस लाख की जगह अब जो है एक करोड़ रुपए प्रदान किए जाएंगे। तो ये बढ़ा हुआ अमाउंट याद रखिएगा, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और नौवां प्रश्न है कि हाल ही में वियतनाम ने आकर्षक कीमतों के कारण किस देश से खाद्यान्न विशेषकर चावल खरीदना शुरू किया है? तो देखिए अभी हाल ही में वियतनाम ने भारत से चावल की जो खरीदारी है ये बहुत तेज़ी से स्टार्ट कर दी है। देखिए वियतनाम में पानी वगैरह का बहुत संकट रहता है, हमारे मित्र हैं वो बताते हैं कि पानी हमें खरीद के पीना पड़ता है, भले ही वियतनाम। देखिए वियतनाम थोड़ा सा मैं आपको घुमा दूँ, आइए थोड़ा सा वियतनाम घूम लेते हैं। देखिए आपका मैप दिख रहा है, ये आपका देखिए समंदर है, ठीक है, समंदर का किनारा, और इसके किनारे आपका ये वियतनाम दिख रहा है। इसकी कैपिटल हनोई यहाँ पे दिख रही है आपको, और इसकी सीमा यहाँ पे देखिए चाइना से लग रही है, लाओस से लग रही है, फिर यहाँ पे कंबोडिया से लग रही है। तो ये समंदर के किनारे स्थित तो है वियतनाम, लेकिन फिर भी इस यहाँ पे पानी की दिक्कत है, क्योंकि ये पानी खारा है समुद्र का। इसको डायरेक्टली अगर ये लोग पियेंगे तो शरीर में जो है फिर इनकी नसें वसें फट जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगे फिर। तो देखिए वहाँ पे ऐसे पानी की जैसे संकट यहाँ पे दिखता है, मतलब है वहाँ पे, उसी प्रकार वहाँ पे खाद्यान्न का संकट भी बढ़ गया है। और अभी हाल ही में वियतनाम ने जो है भारत में देखिए चावल काफ़ी सस्ता है, तो इसीलिए जो है वहाँ पे खाद्यान्न संकट उत्पन्न हुआ और भारत से चावल स्टार्ट कर दी। तो आइए थोड़ा सा न्यूज़ को डिटेल में देख लेते हैं। देखिए जो आपका वियतनाम है ये दुनिया में चावल का तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश है, यानी कि अब तक जो है ये सबसे अधिक मतलब तीसरे नंबर पर जो है दुनिया में था चावल को निर्यात करने के मामले में। लेकिन यहाँ पर जो घरेलू बाजार है वहाँ पर चावल की जो कीमत है ये नौ साल के सर्वोच्च स्तर पर पहुँच गई है। इसलिए सीमित घरेलू आपूर्ति के कारण वियतनाम को भारत से चावल की खरीद करनी पड़ रही है। देखिए भारत में जो टुकड़ा चावल है, ठीक है, तो भारत में टुकड़ा चावल तीन सौ इक्यासी से तीन सौ सतासी अमेरिकी डॉलर यानी कि लगभग सत्ताईस हज़ार आठ सौ से अट्ठाईस हज़ार चार सौ रुपये के बीच प्रति टन पर बेच रहा है भारत, ठीक है। और दूसरी जो आपका वियतनाम है, यहाँ पे जो घरेलू बाजार है वहाँ पर चावल टुकड़ा जो है मतलब टुकड़ा चावल जो है ये पाँच सौ से पाँच सौ पाँच अमेरिकी डॉलर प्रति टन की दर से बिक रहा है। और देखिए वियतनाम थोड़ा सा होशियारी दिखा रहा है, सोच रहा है कि अगर हमारे यहाँ ऐसे ही चावल का संकट हो गया और हमने स्टोरेज नहीं बढ़ाया चावल का तो हमारे यहाँ अकाल पड़ सकता है, इसलिए ये खरीद कर रहा है वियतनाम भारत से। और वियतनाम देखिए इसके बारे में बता दूं आपको, ये एक एशियन कंट्री है, एशिया महाद्वीप में स्थित है, इसकी राजधानी हनोई है, करेंसी है वियतनामीज डोंग और पॉपुलेशन यहाँ की है 9.55 करोड़। और दसवां प्रश्न है कि विश्व ब्रेल दिवस जो है ये किस दिन मनाता है? तो देखिए जो आपका विश्व ब्रेल दिवस है ये मनाता है चार जनवरी को। ब्रेल क्या होता है? देखिए ब्रेल एक लिपि होती है, यहाँ पे देखिए आपको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ इसको, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कुछ दाने दाने का आकार, तो इस दाने पर उंगली रखते हैं और इसके सेंसेशन से समझ लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है।
और इस लिपि का जो आविष्कार है किया था एक बहुत ही महान व्यक्ति थे जिनका नाम था लुई ब्रेल, ठीक है। और लुई ब्रेल की जो इनका जन्म भी जो है ये पड़ता है चार जनवरी को, इसलिए हम चार जनवरी को मनाते हैं विश्व ब्रेल दिवस के रूप में। और ये दिन इसलिए भी खास होता है क्योंकि इस दिन दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम, नेत्र रोग की पहचान, रोकथाम और पुनर्वास विषय पर बातें होती हैं। संयुक्त राष्ट्र जो है इसने एक डाटा प्रस्तुत किया था, इसमें बताया था इसने कि विश्व भर में करीब उनतालीस मिलियन लोग जो है ये देख नहीं सकते हैं, जबकि दो सौ तिरपन मिलियन लोगों में आ, कोई ना कोई दृष्टि विकार है, यानी कि उनका आँख खराब है या फिर उनको मोतियाबिंद है, बहुत सारी बीमारी होती हैं क्योंकि वो सारी चीज़ें हैं। और ग्यारहवां प्रश्न है कि कोरोना के नए वायरस के खतरे को देखते हुए भी हाल ही में किस देश में लगभग डेढ़ महीने के लिए सख्त लॉकडाउन लगा दिया गया है। देखिए इंडिया में तो लगभग कोरोना का स्टेटस नॉर्मल है, लोग बिना मास्क के ही घूम रहे हैं, कोई संक्रमण वगैरह नहीं हो रहा है। रिकवरी की दर भी काफ़ी बढ़ गई है, पहले से इम्यून सिस्टम हमारा मजबूत हो चुका है, हम कोरोना से बिना वैक्सीन के ही अच्छी तरीके से लड़ पा रहे हैं, लेकिन फिर भी हमें सावधानी बरतनी चाहिए क्योंकि ब्रिटेन में देखिए कोरोना का एक नया स्ट्रेन आ गया है, मैंने आपको अपडेट भी दिया था, और उसका भी खैर कोई मतलब प्रॉपर इलाज तो मिला नहीं है, इसीलिए इसका एक ही इलाज है सोशल डिस्टेंसिंग, ठीक है। और जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, इन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि भाई साहब आप लोग जो है डेढ़ महीने के लिए अंडरग्राउंड हो जाइए, वरना ख़त्म हो जाएंगे कोरोना के कहर से। तो इसीलिए ब्रिटेन में डेढ़ महीने का सख्त लॉकडाउन लगा दिया है वहाँ के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। देखिए आज के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारत को कितने वर्षों की अवधि के लिए आई यू सी एन समर्थित एशिया संरक्षित क्षेत्रीय भागीदारी यानी कि एशिया प्रोटेक्टेड एरिया पार्टनरशिप का संयुक्त अध्यक्ष चुना गया है? उत्तर बताइए। देखिए इस न्यूज़ को मैंने कल के वीडियो में बहुत ही डिटेल में बताया था, तो कल का वीडियो देखिए उसको रिवाइज कर डालिएगा। और दूसरा प्रश्न आपके लिए कि ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स 2021 में मुकेश अंबानी किस स्थान पर हैं, बताइए। और साथ में ये भी बताना है कि दुनिया के जो तीन सबसे अमीर व्यक्ति हैं ये कौन-कौन हैं, पहले, दूसरे, तीसरे नंबर पर, क्रम भी बता दीजिएगा। नहीं पता तो कल का वीडियो देखो उसको रिवाइज कर डालिए, क्योंकि कल का जो मैंने वीडियो बनाया था वो बहुत इंपॉर्टेंट था और सारे एग्जाम में कम से कम वहाँ से दो तीन प्रश्न मिल सकते हैं। और तीसरा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में कौन भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, इनका नाम बताइए तुरंत। और चौथा प्रश्न आपके लिए कि किस देश के प्रतिष्ठित गायक गेरी मार्स्टन का अठहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया, बताइए। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने वर्चुअल एग्री इंडिया हैकाथन 2020 का उद्घाटन किया है, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे उनके सही उत्तर क्या क्या है। देखिए कल क्वेश्चन का पहला प्रश्न था कि हाल ही में किस देश ने अपने राष्ट्रगान एडवांस ऑस्ट्रेलिया फेयर में कुछ बदलाव लाने की घोषणा की, तो ये देखिए ये देश आपका ऑस्ट्रेलिया है, नाम से पता चल रहा है। दूसरा था कि हाल ही में किस देश ने मृत्युदंड की सजा को समाप्त करने का निर्णय लिया है, तो ये देखिए ये देश आपका कजाकिस्तान है। और मृत्युदंड से रिलेटेड बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट मैंने आपको बताए थे परसों के वीडियो में, तो परसों का वीडियो तुरंत देख के उसको रिवाइज कर डालिएगा। और तीसरा प्रश्न था कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय की घोषणा के अनुसार कोविड नाइन्टीन संकट के दौरान प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत कितने करोड़ से अधिक मुफ्त सिलेंडर प्रदान किए गए? तो देखिए इनकी टोटल संख्या चौदह करोड़ है। और चौथा था कि हाल ही में किसके द्वारा भारत में कैशलेस लेन देन में वृद्धि को मापने के लिए डिजिटल भुगतान सूचकांक जारी किया गया है? तो देखिए ये जो आपका डिजिटल भुगतान सूचकांक है इसको जारी किया भारतीय रिजर्व बैंक ने। और पांचवा था कि 25 दिसंबर 2020 को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार कितना रहा? तो ये रहा पाँच सौ अस्सी दशमलव आठ चार एक अरब डॉलर। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के वीडियो करंट के साथ। तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, जरूर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.